Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में सिर्फ सर्कल की हेल्प से हम देखें बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाने वाले हैं कान्हा जी के लिए। ये हमारी नीचे की पैंट है, इसी में इनकी शर्ट भी ज्वाइंट है। अभी देखिएगा पूरा पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत सा लुक आता है। ये मैं छः नंबर के कान्हा को पहना के दिखा रही हूँ, बट वीडियो में मैंने सभी साइज के लिए मेजरमेंट बताया हुआ है। आप वीडियो पूरी देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए इस तरह से हमने पहना दिया। और ये सभी कान्हा जी लोग सेल होने के लिए आते हैं, इसलिए मैं ऐसे वुडन के ऊपर बिठा देती हूँ। आप लोग बार बार कमेंट करते हैं, इसीलिए अब मैं सभी वीडियो में क्लियर कर देती हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम पीछे की जो पैंट है वो बांध देंगे। एकदम सिंपल है गाइस, अगर आप बिगनर हैं, आपको बुनना ज़्यादा नहीं आता है, सिर्फ डबल क्रोशिया बनाना आता है, तो भी आप ये ड्रेस बना लेंगे। ये सब हम इसे ऐसे कर देंगे। यहाँ पे देखिए पीछे से बहुत अच्छे से फिट हो गई है और फ्रंट से भी ये बहुत अच्छे से फिट है। अब हम ये ऊपर से पहना देंगे कान्हा जी को। ये देखिए इस तरह से पहना के और यहाँ से बांध देना है। ये इस तरह से यहाँ पे आप एक नॉट दे सकते हैं, दो नॉट। और देखिए अभी ये नॉट टच नहीं कर रही है इनके गले को, तो आप टाइट भी बांधेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं करेगा। ये इस तरह से हमने यहाँ पे डबल नॉट दे दी और डबल नॉट देने के बाद यहाँ से हम थोड़ा सा सेट कर देंगे इस तरह से, जैसे ज़्यादा आँख पे ना आए कान्हा जी के। आप देखिए कितने अच्छे से आ गई है। पीछे से भी काफ़ी अच्छी सी हमारी फिनिशिंग है और डबल करके आई है, पूरा कवर है पीछे से भी और आगे से भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है। इस पर आप कोई भी ब्लैंकेट वगैरह भी उड़ा सकते हैं कान्हा जी को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। ये देखिए हमने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है, एक पिंक कलर है हमारा बेबी पिंक कलर और एक येलो कलर। साथ में हमने टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं, एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाना देखेंगे। सबसे पहले हमने अपना पिंक कलर वाला ऊन ले लिया है। हमें क्या करना है, इससे इस तरह से एक लूप बना लेनी है। ये देखिए हमने बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और डालने के बाद हम चेन बनाएंगे। ये देखें ये हमने एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाई। अब यहाँ पे फर्स्ट चेन में डालना है हुक को, ये हमने डाला, पीछे से ऊन को निकालेंगे और इसी ऊन को अपने इस फंदे से भी निकाल लेंगे। दोनों फंदे से निकाल लिया। अब देखिए यहाँ पे हमने एक और दो, दो चेन बनाई और ये जो हमारा सर्कल है छोटा सा, हम इस तरह से करेंगे और अपने इसी छोटे से सर्कल में डालेंगे और डालने के बाद फंदे को निकाला। तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, इसे हम डबल क्रोशिया बोलते हैं। स्टार्टिंग में हमने जो दो चेन बनाई उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। इस तरह से हमारा यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हो गया। और फिर देखिए सेम जगह डालेंगे, डबल क्रोशिया बुन देंगे, तीन डबल क्रोशिया हो गया। फिर इस तरह से किया, सेम जगह डाल दिया, डबल क्रोशिया बुन दिया हमारा। देखिए यहाँ पे टोटल चार हो गया। ऐसे हमें यहाँ पे टोटल चौदह डबल क्रोशिया बनानी है, चार बन गई है, दस और बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे टोटल अपनी चौदह डबल क्रोशिया बना दी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमने ये देखिए इस चेन में डाला, पीछे से हमने ऊन को निकाला और इसी ऊन को हम यहाँ से भी निकाल देंगे तो ये हमारा लॉक हो जाएगा। देखिए एक सर्कल बन गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक और दो, दो हमने चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे देखिए हम इस तरह से सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फर्स्ट चेन में हमने बना लिया एक बार और यहीं सेम चेन में एक और बार, ये इस तरह से। फिर अगली चेन में भी हमें दो बार बनाना है। नेक्स्ट चेन में डाला ये एक डबल क्रोशिया और यहीं सेम चेन में डाल के एक और बार डबल क्रोशिया, ये देखें। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डालेंगे, ये हमने डबल क्रोशिया बुन दी और यहीं सेम चेन में एक और बार बुन दिया। इसी तरह से हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ तक बुन दिया है। अब हमारी ये जो लास्ट वाली चेन है इसमें हम एक ही बार बनाएंगे, क्योंकि इसी चेन में हमने अपनी दो चेन बनाई थी, वो भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है, इसलिए एकदम लास्ट वाली में हमने सिर्फ एक बार डबल क्रोशिया बना दी। अब हमें क्या करना है, इसे ज्वाइंट करना है। तो देखिए ऊपर इस तरह से डालेंगे चेन में, पीछे से हमने ऊन को निकाला और इसी ऊन को हम यहाँ से भी निकाल लेंगे। देखिए हमारा ये सर्कल बन गया है पूरा। अब फिर हमें यहाँ पे एक और दो, दो चेन बनानी है। अब देखिए हम फर्स्ट चेन में डालेंगे, ये देखिए हमने एक बार और यहीं सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बनाई इस तरह से। अगली चेन में हमें एक बार बनाना है, फिर इसके बाद वाली जो चेन आएगी इसमें हम दो बार बनाएंगे, एक चेन में एक बार और दूसरी चेन में दो बार। ये देखिए दो बार बन गया। फिर नेक्स्ट चेन में हमें एक बार बनाना है, ये देखिए एक डबल क्रोशिया हो गई और नेक्स्ट में हमें दो बार बनाना है, ये एक और ये दो। आपको क्लियर समझा देती हूँ। देखिए पहली चेन में दो बार बना लिया, दूसरी में एक, तीसरी में दो, चौथी में एक, पांचवी में दो, फिर छठी में एक, इसी तरह से ये पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपना ये रो भी कंप्लीट कर लिया है। अब हम फिर इसे यहाँ पे इस तरह से डालेंगे, पीछे से ऊन को निकाला और यहाँ से निकाल के हमने ज्वाइंट कर दिया। ये देखिए ये प्रॉपर आपका एकदम अच्छा सा सर्कल बनता चला जाएगा। अब आप देखिए इसके बाद कैसे बुनना है। फिर हमने यहाँ पे दो चेन बनाई, फर्स्ट चेन में हमने यहाँ पे देखिए एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बना ली। अब यहाँ बीच में हमें दो दो चेन का गैप देना है। तो देखिए पहली चेन में हमने एक बार बनाया, दूसरी चेन में भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाया। अब जो तीसरी चेन आएगी इसमें हम दो बार बनाएंगे, तो ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। फिर देखिए यहाँ पे अगली दो चेन में एक एक बार बनाना है, ये एक, और फिर नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया और थर्ड चेन में हमने ये देखें ये एक और यही सेम चेन में डाल के एक और बार बुन दिया। तो इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करना है, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। तो चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना बुन लिया है। अब हम इसे भी लॉक कर देंगे। ये देखें ये हमारा रो कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे इस तरह से ऊन को निकाला, इसे हमने यहाँ से भी निकाल लिया। अब हम यहाँ पे अपना येलो कलर लगा लेंगे। हमें आउटलाइन करनी है अब, तो आउटलाइन के लिए मैं हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी। ये देखें ये इस तरह से हमने यहाँ पे निकाल लिया। निकालने के बाद ये पिंक वाले को टाइट करके और कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। कट करने के बाद जो दोनों हमारा छोटा छोटा येलो और ये देखिए पिंक कलर का ऊन है, दोनों को हम एक साथ पकड़ लेंगे, जिससे हम जब बुने तो इसी में ही हमारा हाइट हो जाए। अब देखिए यहाँ पे कैसे बुनना है, एक और दो, दो हमने चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। और यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट चेन है इसमें हमने डाला, फंदे को निकाला। देखिए तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। हमारी सीरीज वही चलेगी। ये देखिए फर्स्ट में ही हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये हमने दो बार बना दिया। पिछली बार हमने दो चैन का गैप दिया था, इस बार हम तीन चैन का गैप देंगे। तीन चैन में हमें एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार बना लिया डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में हमने एक बार बना लिया हाफ डबल क्रोशिया, इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। और फिर देखिए थर्ड चेन में भी इस तरह से फंदे को निकालना होता है। तीन फंदे हैं, तीनों को जब एक साथ उतार देंगे तो इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। तीन चेन में हमने एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई, बट अब जो चौथी चेन है उसमें हम दो बार बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये हमारी एक और ये यहीं पे दो। मैं अगर किसी भी साइज के लिए बताती हूँ आपको तो इसी सीरीज में ये हमारा बढ़ता चला जाएगा। देखिए पहले में हमने सभी चेन में बना ली, इस पहले में हमने ऐसे अपना एक सर्कल छोटा सा तैयार करना है। दूसरे वाले में सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया, तीसरे में जब आई हूँ तो एक चेन में एक बार और दूसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया, चौथी रो में जब आई तो एक चेन में हमने एक बार और दो चेन, सॉरी दो चेन में एक बार और तीसरे में हमने दो बार बनाया है। अब यहाँ पे जब हम आए हैं तो हमने तीन चेन में एक एक बार और चौथे में दो बार बनाया है। अब अगले में जब आप आएंगे तो आपको चार चेन में एक एक बार और पांचवें में दो बार बनाना है। उसके बाद जब आएंगे तो आपको छः चेन में एक एक बार और सातवें में दो बार बनाना। इसी तरह से ये आपका बढ़ता चला जाएगा। आप किसी भी साइज में बना सकते हैं। सभी साइज में भी मैं आपको बता दूंगी कि कितनी रो बुननी है, वो रो आपकी हाफ डबल क्रोशे की रहेगी या डबल क्रोशे की, हर चीज़ हम क्लियर देखेंगे। तो चलिए मैं इसे पूरा कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे आउटलाइन कर लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लेंगे। ये इस तरह से उनको निकालना है और ये हमने ज्वाइंट किया। ज्वाइंट करने के बाद एक चेन बनानी है, हल्का सा लंबा करके कट कर देना है। बस ये हमारा सर्कल जो है वो रेडी हो गया। इसी तरह से हमें दो पीस बनाना होगा। चलिए दूसरा पीस भी बना लेती हूँ, फिर मैं आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट बता देती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे अपना ये दोनों पीस रेडी कर दिया है। दोनों हमारा एकदम अच्छा सा सर्कल आया है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए हमने एक दो तीन चार, चार रो हमारी डबल क्रोशे की है और एक हाफ डबल क्रोशे की। मीन्स हमने यहाँ पे साढ़े चार मैंने यहाँ पे लिख दिया है। ये मैंने छः नंबर के लिए बनाया है, इसलिए मैंने यहाँ पे साढ़े चार लिखा है। चार रो हमारी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। अब देखिए जीरो साइज में आपको दो रो बुन लेनी है, दोनों रो आपकी डबल क्रोशे की रहेगी। उसके बाद आप चाहें तो एक रो सिंगल क्रोशिया बना सकते हैं। हाफ डबल क्रोशिया और डबल क्रोशिया नहीं, सिंगल क्रोशिया आउटलाइन के लिए। दो नंबर के लिए आपको बनानी है तीन रो, जिसमें से दो आपकी डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की रहेगी। तीन नंबर में भी आपकी तीन रो रहेगी, तीनों डबल क्रोशे की। चार नंबर में आपकी चार रो रहेगी, जिसमें तीन डबल क्रोशिया और एक हाफ डबल क्रोशे की। पाँच नंबर में आपकी चार रो रहेगी, चारों डबल क्रोशे की। छः नंबर में आपकी पांच रो रहेगी, जिसमें से चार डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। सात नंबर में हमारी पाँच रो रहेगी, पाँचों डबल क्रोशिया। आठ नंबर में छः रो, छः डबल क्रोशिया। नौ नंबर में सात रो, सातों डबल क्रोशिया। और दस नंबर में आठ रो, आठों डबल क्रोशिया। और मैंने बता ही दिया है कि आपको इससे किस तरह से बढ़ाना है। अब देखिए, ये हमारा नीचे का पैंट के लिए हो गया, बट जो चोली के लिए रहेगा उससे चोली वाला हमारा एक रो बड़ा रहेगा। ये देखिए, इससे एक रो बड़ी है हमारी चोली वाली पीस जो है, हमने एक रो अधिक बनाया है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमने डबल क्रोशे की एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच रो बुनी है और एक हाफ डबल क्रोशे की, तो चोली का हमारा एक बड़ा रहेगा इससे। अब चलिए हम इसे थोड़ा सा स्टिच करके और इसमें आगे अपनी बुनाई स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इसे हम कैसे सिलेंगे। यहाँ पे ऐसे एक दूसरे के ऊपर रखेंगे इस तरह से, ये हम थोड़ा सा एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और यहाँ हम इसे सुई धागे की हेल्प से सिल देंगे। मैंने यहाँ पे सेम कलर में ऊन डाल दिया है, जिससे जब हम इसे स्टिच करें तो हमारी सिलाई जो है वो आगे से दिखे भी तो पता ना चले कि हमने यहाँ पे सिलाई लगाई है। ये देखें, यहाँ पे आप इसे चिपका भी सकते हैं, अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप इसे चिपका भी सकते हैं। यहाँ पे ये हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर दिया और इससे आप धोती भी बना सकते हैं बहुत ईजिली, बहुत ही खूबसूरत सी धोती बनेगी। अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी। आजकल तो मैं अभी कमेंट का रिप्लाई भी नहीं कर पा रही हूँ, वीडियो बनाने का भी टाइम नहीं मिल रहा है गाइस, बहुत मुश्किल से ये बन पा रही हैं, जो दो चार वीडियो पढ़ पा रही हैं। टाइम मिलेगा तो मैं सभी के कमेंट का भी रिप्लाई कर दूंगी। ये देखें, इस तरह से हमने स्टिच कर दिया है। अब हमें क्या करना है, हमें इस तरह से इसे मोड़ लेना है और इसमें डाल देनी है डोरी। ऐसे ही हम मुड़ा रहेगा, किसी भी साइज में आप बनाइए। तो हमने सिंपल से ये देखिए चेन बनाई हुई है, इसे हम डाल लेंगे अपना। कैसे डालना है ये देखिए, ये इस तरह से ऐसे बराबर में मोड़ेंगे, ये अपने सिलाई के बराबर में, और यहाँ पे डोरी को डाल देंगे। जब यहाँ ऊपर से आप डोरी डाल देंगे तो यहाँ पे ये ऐसे मुड़ा ही रह जाएगा। ये देखिए, ये हमने हुक को डाला, हुक को डालने के बाद डोरी को इस तरह से फंसा के और खींच लेना है। बस ये देखिए डोरी आ गई। ऐसे ही करके हम पूरा इधर भी मोड़ेंगे और यहाँ से पूरा यहाँ तक डालेंगे। चलिए डोरी डाल देती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे कर दिया है। ऐसे ही आपको सभी साइज में करना है। अब हम इसे बुनेंगे। तो देखिए ये हमारा सेंटर वाला हिस्सा है, सेंटर से थोड़ा सा इधर से हम बुनना स्टार्ट करेंगे। ये हम आगे की अपनी चोली बना रहे हैं। बहुत इजी है गाइस, एकदम सिंपल और आसान तरीके से बन जाएगी। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ पे हमें बुन लेना है। ये हमने ऊन निकाला, यहाँ पे हमने एक और दो, दो चेन बनाई। फिर इस तरह से करेंगे, हमने अगले वाले में डाला, ये हमने डबल क्रोशिया यहाँ पे बुन दी। फिर वही चीज़ हमें करनी है। ये देखें ये इस तरह से हमने किया, यहाँ पे अगले में डाला थोड़ा सा आगे और डबल क्रोशिया बुन दी। यहाँ कोई आपको प्रॉपर चेन तो मिलेगी नहीं। ये देखिए टोटल हमें आठ डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेनी है। हमने यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में जो दो चेन बनाई थी उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं और तीन हमने डबल क्रोशिया मान ली है, तो हमारे इधर चार हो गई है। अब इसके इधर वाले सर्कल पे भी हम चार अपनी बना लेंगे डबल क्रोशिया। ये देखें कितना इजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपके लिए बहुत इजी है।
सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं और अभी मैं बता दूँगी कि कितनी कितनी डबल क्रोशिया आपको किस किस साइज़ में बनानी है। मैं यहाँ आठ बना रही हूँ छः नंबर के लिए। ये हमारी बन गई लास्ट वाली भी। देखिए टोटल आठ हो गई है। अब हम इसे टर्न करेंगे और टर्न करके यही बुन देंगे। आठ पे आठ हमारी रिपीट हो जाएगी। हमने दो चेन बनाई। देखें फ़र्स्ट चेन में हमने एक बार, फिर सेकेंड में भी हमने एक बार, थर्ड में भी हमने एक बार, सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुन देना है। ये देखें, बहुत बहुत इजी है, बहुत। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सिंपल और आसान तरीके से आपका ये बन के रेडी होगा। ये हमने देखें बुन दिया। फिर टर्न करना है, फिर दो चेन बना के और बुनना है। तो चलिए अब मैं इसे थोड़ा सा लंबा करती हूँ बुन के, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक, दो, तीन, चार चार रो डबल क्रोशिया की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशिया की बुन दी है। यहाँ हमने आठ डबल क्रोशिया बनाई है। छः नंबर के लिए हमने आठ डबल क्रोशिया बनाई है। देखिए छः नंबर में मैंने आठ लिखा हुआ है। ज़ीरो साइज़ में आपको दो बनानी है, एक नंबर में तीन, दो नंबर में चार, तीन नंबर में पाँच, चार नंबर में छः, पाँच नंबर में सात, छः नंबर में आठ, सात नंबर में दस, आठ नंबर में बारह, नौ नंबर में चौदह और दस नंबर में आपको सोलह बनानी है। तो आप इतनी इतनी डबल क्रोशिया बना लीजिए। और कितनी कितनी रो बुनी है, हमने यहाँ पे साढ़े चार बुनी है। जैसे जितनी जितनी हमने यहाँ पे बुनी है उतनी ही आपको यहाँ पे बुनी है। देखिए यहाँ पे भी एक, दो, तीन, चार और एक हाफ डबल क्रोशिया की, वही सेम यहाँ पे भी रहेगा। आपको भी वही चीज़ करनी है। अब हमने यहाँ पे अपनी ये देखिए सिंपल सी चेन बुन के ले ली है। डोरी डाल देंगे गले पे बांधने के लिए। बहुत ईजी है। सिंपल इस तरह से हुक को सभी में डालना है और यहाँ से अपनी ये जो चेन है उसे पकड़ के खींच लेना है। ये देखिए ये इजीली निकल के आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये निकल के आ गई, बस हम इसे बाँध देंगे। अब हमें इसे पूरा स्टिच करना बाकी है, तो अब चलिए हम इसे पूरा सिल देते हैं। बस क्या करना है, यहाँ से ऐसे एक दूसरे के ऊपर रखना है और थोड़ी दूर यहाँ सिलना है, उसके बाद दोनों को ज्वाइंट करके इसका वी सिल लेना है। तो पहले हम ऊपर रख के यहाँ से सिल देते हैं। एकदम मैंने डिटेल में आपको बताया है, कहीं से कोई भी पॉइंट मैंने छोड़ा नहीं है जिसे आपको समझ में ना आया हो। और एकदम सिंपल है, सिंपल आपको सर्कल बनाना है और इस तरह से स्टिच कर देना है, तो आपका ये रेडी हो जाएगा। ये देखें इस तरह से। और इसके ऊपर की जो जैकेट है वो भी बहुत इजी है, बहुत ही आसानी से आप उसे भी बना लेंगे। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, उसमें बस हमें डोरी बुनना बाकी है, वो हम डोरी बुन लेंगे तो हमारी वो भी रेडी हो जाएगी। तो इसे हम पहले स्टिच कर देते हैं इस तरह से पूरा।
ये देखिए, ये हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। बहुत ज़्यादा भी नहीं सिलना है कि पहनाने में प्रॉब्लम होने लगे। यहाँ से हम थोड़ा सा छोड़ते हैं। हम अपनी नॉर्मल पैंट भी बुनते हैं तो उसमें भी थोड़ा छोड़ते हैं, तो यहाँ पे भी हमने थोड़ा छोड़ दिया। अब इस सुई को हम ऊपर ऊपर ही देखें, ऐसे ऊपर ऊपर ही बिना सिले ऐसे यहाँ नीचे लेके आ जाएंगे। ये देखिए, जिसे हम इसे नीचे अब अपना ये वी वाला जो हिस्सा है वो सिल सकें। तो यहाँ पे हमें ऐसे सिलना है। ये देखिए, ये इस तरह से स्टिच करेंगे। आप देखिए कितना इजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं। यहाँ पे आप हुक की हेल्प से भी सिल सकते हैं इसे अगर आप चाहें तो, और आप चाहे तो मेरी तरह से ही सुई धागे की हेल्प से भी सिल सकते हैं। मैंने सिल के यहाँ पे नॉट लगा दी। नॉट लगाने के बाद हम इसे फिर से ऐसे ऊपर ऊपर ही यहाँ सेंटर में लेके आएंगे, क्योंकि हमें अभी इसका दूसरा हिस्सा भी स्टिच करना है, दूसरा पैर भी हमारा सिलेगा। तो देखिए सेम तरीके से हम इसका दूसरा पैर भी सिल देंगे। ये देखिए बहुत अच्छी लगती है गाइस, एकदम सिंपल और आसान तरीके से है बनाना इसे, बहुत इजी है। ये हमने सिल दिया। बस यहाँ पे नॉट लगाएंगे और नॉट लगा के कभी भी हम तुरंत नहीं कट करते हैं, थोड़ा सा आगे से ऊन को निकाल लेना होता है और फिर हम इसे कट कर देंगे। बस ये हमारा रेडी हो गया है। अब इसे हम सीधा कर लेते हैं। ये देखिए, अभी आप देखिएगा कि इसे पहनाना भी उतना ही इजी है जितना इजी इसे बनाना है। ये हमने कर दिया। अब चलिए मैं आपको कैप भी बनाना बताती हूँ। अब देखिए हमने यहाँ पे अपना बड़ा वाला पीस ले लिया है, जहाँ से हमने इसकी नॉट लगाई है वही हम एकदम टॉप पे रखेंगे। ये सभी कान्हा जी लोग जो हैं आप देख रहे हैं, ये सभी लोग सेल होने के लिए आते हैं। मैं इनकी पूजा नहीं करती हूँ, हर वीडियो में क्लियर करती हूँ, क्योंकि आप लोग बोलते हैं कि आप ऐसे बैठा देती हैं वुडन के ऊपर। ये देखें, या तो आप यहाँ पे ऐसे चिट चैट बटन लगा दें और या फिर यहाँ पे ऐसे डोरी लगा दें, और ऊपर वाला हिस्सा भी देखिए इस तरह से ऐसे स्टिच होगा। तो चलिए हम ऊपर वाले हिस्से पे भी मार्क लगा देते हैं और नीचे वाले पे भी। यहीं से ऐसे पकड़ेंगे, ये देखिए यहीं से हम इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पे ऐसे मार्क कर देंगे। ये हमने एक मार्क यहाँ पे लगाया और एक हमने यहाँ पे लगा दिया। अब हम इसे ऊपर से पकड़ के ये दो मार्क यहाँ पे लगा देंगे। हमें इसे यहाँ से यहाँ तक सिलना है और ये वाले मार्क हमने जो लगाए हैं यहाँ पे हमें डोरी बुननी है। अब कान्हा जी को आप हटा सकते हैं। ये देखें, अब हम यहाँ पे इसे ऐसे उल्टा करेंगे और उल्टी साइड से जो हमने ऊपर का ये दोनों मार्क लगाया है यही दोनों हमें इस तरह से पकड़ के और स्टिच कर लेना है। ये देखें, ये ऐसे करके आप देखिए कितना इजी है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बस आप ध्यान दीजिए कि आप सेम कलर के ऊन से सिले। बहुत लोग क्या करते हैं, दूसरे कलर के ऊन से सिल देते हैं तो फिर वो देख के अच्छा नहीं लगता है। देखिए ये इस तरह से हमने स्टिच कर दिया है और नॉट लगा के अब कट कर दूँगी। थोड़ा सा लंबा रख के कट कर लेंगे क्योंकि यहाँ वैसे भी दिखेगा नहीं। ये देखिए, ये हमारी कैप पे इतना सेट होने वाला है। और अब हमें यहाँ यहाँ दो जगह डोरी बनानी है, तो चलिए वो भी बनाना बता। ये देखिए, यहाँ पे हम अब अपने इस मार्क पे इस तरह से डालेंगे और ये हम सिंपल सी चेन बना लेंगे बांधने के लिए। ये देखिए, ये इस तरह से बनती है। आप देखिए कितना इजी है। ये ऐसे हमें लंबी सी चेन बना लेनी है और नॉट लगा के कट कर लेना है। सेम हम इसकी दूसरी साइड भी करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये दोनों साइड की जो डोरी है वो बना दी है और इसमें छोटा छोटा सा ऐसे हमने ऐसे सिंपल सी चेन बुन के और ऐसे टिका दिया है, जिसे थोड़ा सा सामने से देख के अच्छा लगे। बस ये देखिए, ये ऊपर का भी हमारा रेडी है, नीचे का भी रेडी है। तो चलिए पहना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसा लगता है। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने छः नंबर के कान्हा को पहना दी है। अगर आप मेजरमेंट चार्ट फॉलो नहीं करना चाहते हैं तो आप सेम ड्रेस पाँच नंबर के कान्हा को भी पहना सकते हैं। पहना के इसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।